Hello and welcome to my channel. आज हम ये देख रहे हैं Aries यानी मेष राशि के लिए अक्टूबर 2023 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉय सभी के लिए रीडिंग होगी, जो सिंगल है, मैरिड कपल्स है, या आप अगर किसी रिलेशनशिप में हैं तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। यहाँ मैं कार्ड शफल कर रही हूँ, देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है। ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो डेक के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ आपके लिए फर्स्ट कार्ड आया था एस ऑफ वॉन्ड्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है Aries, लियो, सैजिटेरियस के साथ आप रिलेशनशिप में हैं, यानी मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि के आपके पार्टनर हैं। और जो लोगों के ऐसे कोई पार्टनर नहीं है या सिंगल हैं आप, तो इस तरह के किसी व्यक्ति का मैरिज प्रपोजल और प्रपोजल आ सकता है जो फायर साइन है, बहुत पैशनेट है आपको लेकर। हो सकता है किसी का आप पे क्रश है और वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड यहाँ लग रहे हैं आपको लेकर और एक सपोर्ट सिस्टम की तरह आपको देखते हैं और ये बहुत खूबसूरत और सक्सेसफुल पर्सन हो सकते हैं। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है टेन ऑफ वॉन्ड्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप जिनके साथ रिलेशनशिप में हैं उनको शायद पूरा टाइम नहीं दे पा रहे, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत वर्किंग वाली एनर्जीज है आपकी, बहुत ज़्यादा काम का प्रेशर है आपके ऊपर, बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं और उन्हीं की वजह से आप अपने पार्टनर से कहीं ना कहीं उतना नहीं मिल पा रहे या उतनी उनसे बात नहीं हो पा रही, अब समय नहीं दे पा रहे। इस तरह का भी यहाँ लग रहा है कि कुछ लोगों के ऊपर बहुत वर्क प्रेशर और ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, ऐसा भी दिख रहा है। वही नेक्स्ट कार्ड यहाँ आया है आपके लिए किंग ऑफ सॉर्ड्स का। तो आप में से कुछ लोग जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में है। मिथुन, तुला और कुंभ आपके पार्टनर की राशियां हैं और यहाँ ऐसा लग रहा है कि वो स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं आपके पार्टनर। और अगर अभी तक बातचीत बंद थी या ऑन ऑफ सिचुएशन था तो इस मंथ में वो क्लियर करेंगे आपसे बातें और अपने दिल की बातें खोल के आपसे करने वाले हैं, ऐसा लग रहा है। और अगर आप सिंगल पर्सन हैं तो इस तरह के किसी पर्सन का मैरिज प्रपोजल आ सकता है जो जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस हो, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं और बहुत अच्छी पोजीशन पे हैं, ये बॉस हो सकते हैं कुछ लोगों के, ऐसा भी दिख रहा है। और वही ये बहुत इंटेलिजेंट हैं, इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है थ्री ऑफ वॉन्ड्स का। तो आप में से कुछ लोग ऐसा लग रहा है कि Aries, लियो, सैजिटेरियस के साथ रिलेशनशिप में है। मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि के आपके पार्टनर हैं और यहाँ आप लोग बहुत दूरियों पे हैं, फिजिकल डिस्टेंस यहाँ दिख रहा है। कुछ लोग काफी टाइम से वेट कर रहे हैं अपने पार्टनर का और थ्री की एनर्जी है तो ऐसा लग रहा है कि कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है, कोई और पर्सन भी है आपके पार्टनर के साथ आपके अलावा, तो ऐसा भी यहाँ थ्री की एनर्जी ये दिखा रही है और इसी वजह से शायद काफ़ी टाइम से आपने पेशेंस से वेट किया है, किसी थर्ड पर्सन की वजह से आपका रिलेशनशिप काफ़ी रुका हुआ है या आप बहुत ज़्यादा मजबूर यहाँ दिख रहे हैं, दूरियों पर रिश्ता है, काफ़ी टाइम से वेटिंग वाली एनर्जीज आपकी यहाँ रही है, पर फिर भी आप पेशेंस नहीं खो रहे। इस मंथ में भी आप लग रहा है कि धीरज के साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं और ये पेशेंस आपका फ्रूटफुल होगा, क्योंकि यहाँ देख रहे हैं सनराइज हो रहा है, तो इस रिश्ते में अभी भी एक पॉजिटिविटी बाकी है, एक गुड चेंज आपके लिए आ सकता है, पर ये पेशेंस आपको मेंटेन करना होगा इस मंथ भी। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है फाइव ऑफ वॉन्ड्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि बहुत लोग हैं आपके पार्टनर के अराउंड, काफ़ी ज़्यादा लोग हैं और ऐसा लग रहा है कि आप इतने ज़्यादा खूबसूरत हैं या इतने ज़्यादा कह सकते हैं अट्रैक्टिव हैं या आपकी पर्सनैलिटी इस तरह की है, आपकी नेचर इस तरह की है कि आप में काफ़ी ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड हैं और इसीलिए कोई एक पर्सन हो सकता है जो आप पे क्रश रखता है और उनको लग रहा है आपके अराउंड काफ़ी लोग हैं, तो कहीं ना कहीं लोगों की इंटरफेयर बहुत है आपकी और आपके पार्टनर के बीच में, काफ़ी लोग हैं और इसी वजह से काफ़ी स्ट्रगल्स हैं यहाँ, काफ़ी कंपटीशन है, काफ़ी लोग हैं उनके अराउंड, ये फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं, उनके फ्रेंड्स हैं जो उन्हें डिस्ट्रैक्ट करते हैं, तो काफ़ी ऑब्स्टिकल्स हैं, पर वो यहाँ आपके लिए फाइट करने को तैयार हैं, किसी भी ऑब्स्टिकल को हटाने के लिए तैयार हैं, ऐसी भी एनर्जीज यहाँ दिख रही है। द म्यूजिशियन का कार्ड है, ये भी यही बता रहा है कि कोई पर्सन आपको दिल से मांग रहे हैं, भगवान से, गॉड से, प्रेयर में वो आपको ही मैनिफेस्ट कर रहे हैं, टेक्निक्स भी यूज कर रहे हैं और यहाँ ऐसा लग रहा है कि उनकी ये टेक्निक्स काफ़ी हद तक पॉसिबल हो जाएगी कि वो फ्रूटफुल हो, क्योंकि इनके इंटेंशंस वैसे तो प्योर हैं, पर ये बहुत कह सकते हैं आपको लेकर बहुत डिटरमाइंड हैं। अगर आप एक सिंगल पर्सन हैं और जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आपके पार्टनर आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं और चाहते हैं कि आप उनकी लाइफ में रहें और कहीं ना जाएं, और इसी तरह की एनर्जी है उनकी कि वो सब चीज़ें पॉसिबल करवा लेंगे। अगर कुछ परेशानियां हैं आप लोगों के बीच में, स्ट्रगल्स हैं या मनमुटाव जैसी स्थितियां अभी तक रही है, तो वो सब चीज़ें आपके लिए ठीक होने वाला है, क्योंकि म्यूजिशियन का कार्ड बता रहा है कि आपके लिए काफ़ी मैटर्स अपने आप सॉर्ट आउट होने वाले हैं और ऐसा आपके और आपके पार्टनर के मैनिफेस्टेशन से पूरा होने वाला है। तो अपनी दुआएं इसी तरह से करते रहें आप, क्योंकि कुछ दुआएं ज़रूर कबूल होगी, आपका मैनिफेस्टेशन सक्सेसफुल होता हुआ दिख रहा है इस मंथ में। वहीं आपके लिए अगर हम कार्ड्स देखें तो यहाँ एनर्जी ऑरेकल डेक से कार्ड आया है द थिंकिंग मैन का। तो जो लोग सिंगल हैं उनके लिए किसी वाइस पर्सन का एक मैरिज प्रपोजल, लव प्रपोजल आ सकता है और ये बहुत फ्यूचर प्लान करके चलते हैं, इंटेलिजेंट हैं, इस तरह से आप इन्हें समझ सकते हैं और कुछ लोग ऑलरेडी इनके साथ कनेक्शन में हैं। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है पेशेंस का। तो यहाँ आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा पेशेंस आप रखें, आपकी जो दिली इच्छा है वो ज़रूर पूरी होगी एक टाइम के साथ, तो थोड़ा सा धीरज रखने के लिए आपको कहा जा रहा है। और वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है हैप्पी फैमिली का। तो बहुत ही खूबसूरत कार्ड आया है ये आपके लिए, क्योंकि यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप जिनके साथ शादी में हैं या कह सकते हैं आपके मैरिज पार्टनर के साथ आप बहुत सारी खुशियाँ देखेंगे। और अगर आप एक सिंगल पर्सन हैं तो आपके लिए ऐसा लग रहा है कि आप अपने पोटेंशियल लाइफ पार्टनर से मिल सकते हैं, अपने सोलमेट से मिल सकते हैं। और यहाँ आप रैम्बो देख रहे हैं तो बहुत सारी खुशियाँ आपके लिए फ्यूचर में वेट कर रही है। तो इस मंथ में हो सकता है आपकी वेडिंग फिक्स हो, ऐसा भी दिख रहा है। और जो लोग मैरिड हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय रहने वाला है, बहुत अच्छा क्वालिटी टाइम अपने परिवार के साथ आप बिताएंगे। वहीं नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है डोर टू रोमांस। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए रोमांस के डोर ओपन हो रहे हैं। किसी का marriage proposal, love proposal strongly आता हुआ दिख रहा है। और जो ऑब्स्टिकल्स थे, आपकी रुकावटें थी जीवन में, वो काफी हद तक खत्म होगी। और 33 मास्टर नंबर ये श्योरिटी दे रहा है कि आपके जीवन में जो आप चाह रहे थे, जो आपकी इच्छा थी, वो जरूर पूरी होगी, स्पेशली लव लाइफ से रिलेटेड। आपकी रोमांटिक ये मंथ रहने वाला है आपके लिए। अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं तो यहाँ आपके लिए कुछ चैलेंजेस अपने आप खत्म होने वाले हैं। और यहाँ ऐसा हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए आप अपने सोलमेट से या ट्विन फ्लेम से भी मिलें, क्योंकि 33 मास्टर नंबर आया है आपके लिए। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है एंजाइटी का। तो कुछ लोगों का अभी रिसेंटली ब्रेकअप हुआ है, कुछ लोगों ने तलाक जैसा देखा है और कुछ लोग इसी फेज में अभी चल रहे हैं, काफी डिप्रेशन में हैं, निराशा में हैं, हताश हैं, परेशान हैं, काफी ज्यादा आप दुख में हैं अभी कुछ लोग, और ऐसी स्थिति में हैं कि आप अपने आप को बहुत स्टक फील कर रहे हैं, इस सिचुएशन से बाहर नहीं देख पा रहे आप, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है कुछ लोगों के लिए। और यहाँ पर आपको ऐसा नहीं रहना चाहिए इस सिचुएशन में, क्योंकि आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव कार्ड आया है। फर्स्ट चक्र आर्कएंजल माइकल आए हैं आपके लिए। तो आर्कएंजल माइकल आपका फर्स्ट चक्रा बैलेंस में करेंगे इस मंथ में। और यहाँ इनकी बैलेंस एनर्जी आप देखेंगे कि इनकी ब्लेसिंग से, आर्कएंजल माइकल की ब्लेसिंग से आपके लिए आप ये लाइफ फोर्स एनर्जी का कार्ड माना जाता है, तो जीवन ऊर्जा से फिर से भर जाएंगे और इस हताशा निराशा से आप दूर हो जाएंगे। फिर से आप जीवन में पॉजिटिविटी ढूंढ पाएंगे, अपने लिए एक कह सकते हैं नई ऊर्जा से भरा हुआ अपने आप को महसूस करेंगे और देखेंगे कि आप फिर से जीवन से जुड़ गए हैं, फिर से आपको जीवन बहुत खुशियों भरा महसूस होगा और इस लोअर एनर्जी से आप बाहर निकलेंगे, ऐसा भी दिख रहा है। और आपके हेल्थ इश्यूज से तो वो भी ठीक होंगे इस मंथ में, ऐसा दिख रहा है, क्योंकि आपका फर्स्ट चक्र बैलेंस में आएगा। वहीं आपके लिए अगर हम देखें तो फेरिस की तरफ से मैसेज कार्ड आया है, protect your dreams, you are the guardian of your precious dreams and they are safe in your care, keep them close to your heart until you are ready to release them. जी, आपके लिए ऐसा लग रहा है कि आपने आपके कुछ ड्रीम्स थे वो आपने उनसे गिव अप कर दिया, क्योंकि आपको लग रहा है कि आपने बहुत टाइम से वेट किया पर शायद आपको वो जो आपका ड्रीम था वो पूरा नहीं हुआ। तो आपको यहाँ फेरिस कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि वो ड्रीम्स पूरे नहीं होंगे, अभी भी वो वक्त हो सकता है कि आपके ड्रीम्स पूरे हों। तो उनके लिए आप जो भी स्टेप्स लेना चाहें वो ज़रूर लें और अप, अपने ड्रीम्स पे गिव अप ना करें, बल्कि उनके उनको प्रोटेक्ट करें आप। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है कम टुगेदर का। Fairies like to be busy and a group of them is showing you that many hands make light work. Working as a team help get the job done. जी, यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप बहुत रिलीजियस या स्पिरिचुअल पर्सन हैं, आप धर्म और अध्यात्म को काफ़ी मानते हैं। तो यहाँ आपको कहा जा रहा है कि फेरी प्रोटेक्शन में हैं आप। अगर आपको लग रहा है कि आपकी चीज़ें काफ़ी डिले होती है या आपकी कोई सुन नहीं रहा है तो ऐसा नहीं है। एंजल्स, फेरीज आपकी सुनेंगे और आपकी जो ब्लेसिंग्स है वो आप तक ज़रूर पहुंचेगी, क्योंकि आपके लिए काफ़ी लाइट वर्कर्स भी प्रोटेक्शन आपको दे रहे हैं, फेरीज के थ्रू आपको काफ़ी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। तो हो सकता है आप, आपके धर्म गुरु या आपके लाइट वर्कर्स या आपके जो स्पिरिचुअल वर्क करने वाले लोग हैं वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा उनका जो प्रोटेक्शन रोल है वो आपको काफ़ी हेल्प करेगा इस मंथ में। तो आप गॉड पे फेथ रखें, जीवन में आप आगे बढ़ने का प्रयास करें, आपके लिए बहुत सारी ब्लेसिंग्स आ रही है और जो आपकी जो ये प्रेयर्स हैं वो कहीं वेस्ट नहीं होगी। आप थोड़ा सा पेशेंस रखें, जैसा कार्ड भी आया था पेशेंस का। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है मैजिकल ब्लेसिंग्स का। Whatever you are going through, you are being assisted by magical fairy blessing. The fairy says you can bless others too. जी, आपके लिए जैसा मैंने बताया कि आपके चारों तरफ एक फेरी प्रोटेक्शन वॉल है, कोई इंसान आपके साथ कुछ गलत कर भी नहीं सकता, इवन सोच भी नहीं सकता, क्योंकि आप बहुत एक प्योर सोल हैं। जो लोग ये रीडिंग देख रहे हैं वो फेरी प्रोटेक्शन में हैं, गॉड को बहुत मानते हैं, चाहे आप जिस रिलीजन के हों, पर आप बहुत एक धार्मिक और सच्चे दिल के इंसान हैं। तो जो भी जीवन में आपके स्ट्रगल्स हैं वो अपने आप खत्म होंगे, क्योंकि आपके लिए मैजिकल ब्लेसिंग्स हैं जो इस मंथ में आपके लिए पूरी होती हुई दिख रही है या उनके लिए एक स्टार्टिंग आपके लिए आ रही है। तो आप जीवन में निराशा हताशा से बाहर निकलें और फिर से अपने आप को एक चांस दें, ऐसा आपके लिए कहा जा रहा है। वहीं हम देख रहे हैं जो पर्सन आपसे जुड़ सकते हैं, उनके इनिशियल्स, ज़ोडिएक साइन और आपके पार्टनर की तरफ से क्या मैसेज होगा। इनिशियल्स अगर हम देखें तो डी और एस, बी नाम से हो सकता है कुछ लोगों के पार्टनर का नाम, क्यू, यू, आर। राशि अगर हम देखें आपके पार्टनर की तो Aries हो सकते हैं, वो कुछ लीब्रा हो सकते हैं तुला राशि के, टॉरस हो सकते हैं वृषभ राशि के हो सकते हैं कुछ लोगों के पार्टनर, जेमिनी हो सकते हैं मिथुन राशि के हो सकते हैं और लियो भी हो सकते हैं यानी सिंह राशि के। आपके पार्टनर की तरफ से मैसेज देखें, I think you deserve more love and respect. जी, उन्हें लगता है कि आप बहुत ज़्यादा प्यार और इज्जत डिजर्व करते हैं। I am trying to think of what I want to say to you. जी, ऐसा लग रहा है किसी को आप पे क्रश है और वो सोच रहे हैं कि आपसे कैसे स्टार्टिंग करें बातचीत की। I want to get back together with you, I miss you so much. जी, वो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, फिर से आपका साथ चाहते हैं। Being apart from you is painful, I miss you. कुछ लोगों का ब्रेकअप हुआ है तो वो कह रहे हैं कि आपसे दूर, दूरियां उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रही, वो बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। इसी तरह की का आपके लिए मैसेजेस आ रहे हैं। You are my queen of my heart और you are king of my heart, ऐसा उनकी तरफ से मैसेज है। Are you happy without me, यहाँ से भी यही मैसेज है, क्या आप उनके बिना खुश हैं, ऐसा वो पूछ रहे हैं। You are mine and I will always be yours today, tomorrow and forever. जी, वो आपके थे हैं और हमेशा रहेंगे, ऐसा मैसेज है। तो आप लोगों के लिए यही मैसेजेस और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have happy month Aries.